हलो फ्रेंज आप देख रहे हैं फिल्मे भीट और मैं हूँ आपके साथ कृतिका सीरियल ससुराल सिमर का टू की कहानी काफी जादा दिल्चस्प मोड पर आ चुकी है सीरियल में आप घर वाले काफी जादा परिशान है क्योंकि हर किसी को पता चल चुका है की सिमर ने उन सब के लिए कितना कुछ किया है गजेंदर की जान बचाई है वही गिरी राज जब जेल जा चुका है बड़ी मा के कहने पर गिरी राज को अरेस्ट कर लिया गया है यही नहीं अब सलाकों के पीछे पहुँच गया है गिरी राजुली लेकिन बाहर चुत्रा अभी भी अपने गंदे मनसूबों पर काम करती निज़र आ रही है वो अभी भी प्लानिंग करने के मूड में दिखाई दे रही है वेल अब हम आपको बताना चाहते हैं कि चुत्रा करती नजर आएगी और ये सब को चौका कर रख देगी वैसे हम आपको ये बताना चाहते हैं कि गितांजली देवी ने अब आरफ को आदेश दे दिया है कि आरफ जाओ और तुम हमारे घर की बड़ी बहु सिमर को ढूंड कर लेकर आओ सिमर हमें अपने घर में हर हाल में च चाही है वही गजेंदर भी अपनी मा को बोलता है मा हमें सिमर बहु को घर में वापस लाना ही होगा आरफ भी अब काफी ज़्यादा अपसर दिखाई देगा क्योंकि आरफ को भी पश्टावा हो रहा होगा कि उसने भी सिमर को नहीं समझा सिमर बार बार बोलती रही चस्प होगा क्या वाकई में चित्रा अपने गंदे मनसूबों में कामयाब हो पाईगी क्योंकि चित्रा आनेवल एपिसोड में आपको बोलती नजर आएगी कि अब सिमर को मैं इस घर में कभी भी नहीं आने दूगी सिमर यहां से एक बार जा चुकी है लेकिन आब वो इस घर में कभी भी वापस नहीं आपाएगी लेकिन गिरी राज चुत्रा को कहता है जाने से पहले कि चुत्रा मैं तो इस घर से जा रहा हूं जेल में लेकिन तुम्हें इस बात का ध्यान रखना है कि सिमर कभी भी वापसी इस घर में ना कर सके पैसे यह तो मानना ही कि चित्रा अब भी चाल बाजी करने से बाज नहीं आ रही है जैसा कि आप जानते हैं कि अब गिरीराज को सजा हो चुकी है वो गिरफतार किया जा चुका है वो जेल की सलाखों के पीछे पहुंच गया है लेकिन बाब जूदस के वो चित्रा को बोलके गया है कि सिमर किसी भी हालत में इस घर में नहीं आनी चाहिए सिमर की घर में एंट्री ना हो ये मैं तुम्हें बोल रहा हूँ भले ही मैं जा रहा हूँ लेकिन हमारी प्लानिंग अभी भी बरकरार रहेगी और उस वाल मेंचिन पर हम दोनों ही मिलकर राज करेंगे अब ऐसे में ये तो देखना ही पड़ेगा क्या वाकई में सिमर को लेकर चित्रा की नई साजश काम आएगी या फिर इस बार भी माता रानी देगी सिमर का साथ देखना बहुत ही जादा होगा दिल्चस्प और आप ही हमें कमेंट में बताए कि आपको क्या लगता है कि सीरियल का आने वाला ट्राक कैसा हो सकता है इस वीडियो में इतना ही